बोर्ड की बात रही 10वीं 12वीं के जो रिज़ल्ट के बारे में, कुछ लोगों की बोर्ड हैं जिनके एग्ज़ाम कुछ कंडक्ट हुए, कुछ पेंडिंग में हैं, कुछ तो ऐसे हैं जिनके सारे एग्ज़ाम कंडक्ट हो गए हैं लेकिन आप लोगों की कॉपियाँ चेकिंग में हैं। आप कमेंट में ज़रूर बताइए कि आप किस स्टेट से हैं, आप लोगों के कितने पेपर हुए हैं, या फिर आप लोगों के पेपर सारे कंप्लीट हो गए हैं, कॉपियाँ चेकिंग में रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, या फिर आप लोगों के कुछ पेपर पेंडिंग में भी हैं। तो ये कमेंट में आप लोग ज़रूर बताइएगा। तो देखिए, अब बोर्ड के पास दो तरीके हैं। The Central Board of Secondary Educational, National Institute of Open Schooling, Counselling of Indian Certificate Examination had to postpone their classes 10 and 12 exam, suspend their evaluation process and were supposed to take a call on April 15 post 21 day lockdown। तो ये जितनी भी एजुकेशनल बोर्ड्स हैं इन लोगों को अपने जो एग्ज़ाम को पोस्टपोन करना पड़ा था, एवोल्यूशन प्रोसेस, कॉपियों की चेकिंग को पोस्टपोन करना पड़ा था क्योंकि लॉकडाउन 21 दिन का हो गया था। अब जब ये लॉकडाउन बढ़ गया है तो अब इनके पास तीन चारे बचे हुए हैं बोर्ड के पास, और ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को मिलेगी। तो पहली बात हम आप लोगों को बताते हैं, देखिए, And with some state already announcing their extension of period till the end of the month, sources have said board will continue to wait till the lockdown। तो यहाँ पर सोर्सेज से खबर आ रही है कि बोर्ड अब इसी चीज़ को फॉलो करेंगे और जब तक लॉकडाउन ख़त्म नहीं हो जाता है तब तक वो इस प्रक्रिया में नहीं आगे जाएंगे। हालांकि अब बोर्ड के पास जो ऑप्शन बची हुई हैं वो आप लोग यहाँ पर नीचे देख सकते हैं। देखिए, according to MHRD now the examination will have to be further postponed. Earlier this month CBSE already has decided to cut down the number of subject for 10th and 12th board exams are to be rescheduled. CBSE announced that it will conduct exam for only 29 out of 41 pending subject। तो cbse ने पहले ही ये अनाउंस कर दिया था कि वो अब कुछ सब्जेक्टों को, महत्वपूर्ण जो सब्जेक्ट है उन्हीं की एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगी। 29 एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने वाली थी। टोटल एग्ज़ाम 41 एग्ज़ाम थे, जिनमें से उसने कट करके सिर्फ 29 एग्ज़ाम जो महत्वपूर्ण एग्ज़ाम थे उनको कंडक्ट करवाने का फैसला किया था। लेकिन अब इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग बोर्ड में even have to rethink the decision to conduct even these 29 subject। बड़ी यहाँ पर जानकारी है कि अब बोर्ड को इस सिचुएशन को देखते हुए इस बारे में भी सोचना पड़ेगा कि क्या उसे इस 29 सब्जेक्टों को कंडक्ट करवाना चाहिए या नहीं कंडक्ट करवाना चाहिए। और साथ ही में there are 3 option left with the board. First to conduct the remaining examination and evaluation process post the lockdown period। तो आप लोग देखिए, पहली ऑप्शन जो अगर हम बात करें यहाँ पर, तो पहली ऑप्शन ये है कि एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाना चाहिए। जितने भी रिमेनिंग एग्ज़ाम पड़े हुए हैं पेंडिंग में, आप लोगों के कुछ पेपर हुए हैं कुछ बाकी है, तो उन जो बाकी पेपर उनको कंडक्ट करवाना चाहिए। और जब लॉकडाउन ख़त्म हो तब कापियों की चेकिंग शुरू करनी चाहिए और उसके बाद रिजल्ट आना चाहिए।
लेकिन इसका डिसएडवांटेज भी एक होने वाला है। इसका डिसएडवांटेज ये होने वाला है कि अगर ऐसा किया जाता है तो रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा, बहुत ज़्यादा इसमें टाइम लग सकता है, जो कि एक अच्छी बात नहीं है, क्योंकि कॉलेजों में एडमिशन लेना होता है विद्यार्थियों को, एग्ज़ाम होते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं, फिर रिज़ल्ट आएगा, फिर कब वो एडमिशन लेंगे, कब काउंसलिंग होगी, तो ये बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा। सेकेंड स्टेप की बात करें तो सेकेंड चारा क्या बचता है, तो देखिए यहाँ पर the second option is to conduct the exam, evaluate the answer script if allowed during the lockdown, may be able to declare the result by June 2020। तो सेकंड ऑप्शन ये है कि एग्ज़ामों को कंडक्ट करवाया जाए, साथ ही में लॉकडाउन में ही पेपरों की चेकिंग करी जाए। तो अगर इस स्टेप को फॉलो किया जाता है तो चांसेस हैं कि जून में रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया जाए। आप लोग देखिए कि बड़ी जानकारी कि अगर इन सभी चीज़ों को फॉलो किया जाता है, लॉकडाउन में ही इन सभी चीज़ों को फॉलो किया जाता है, तब यहाँ पर चांस बन रहे हैं कि जून में आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जाए। हालांकि अभी ऐसा देखने में तो लग नहीं रहा कि ऐसा कुछ होने वाला है, लेकिन अब अगर हम थर्ड ऑप्शन की बात करें तो देखिए the school है, तो थर्ड ऑप्शन की बात करें तो देखिए to start the evaluation for which exams were already conducted, cancel the rest of the exams and evaluate them based on their internal assessment. तो आप लोगों को बताऊं कि तीसरा जो चारा बचता है कि जितने पेपर आप लोगों के हो गए हैं, जितने पेपर आप लोगों के हो गए हैं, आप उन्हीं पेपर को अब चेकिंग कर दीजिए, उन्हीं पेपर को चेक करिए, उन्हीं के बेसिस पर विद्यार्थियों को पास करिए। बाकी जो सब्जेक्ट हैं आप लोगों को यहाँ पर बड़ी जानकारी बता दूँ कि एक बोर्ड है, हरियाणा बोर्ड थी शायद, उन लोगों ने ऐसा न्यूज़ भी आ रही, डिसाइड भी किया है कि जितने पेपर उनके हो चुके हैं 10वीं के, तो वो चार उनका साइंस का पेपर शायद पेंडिंग में है, तो वो लोग डिसाइड कर रहे हैं कि जितने पेपर हो गए हैं उसी को वो चेक करेंगे, उन्हीं की वो जो है चेकिंग स्टार्ट कर देंगे, इसी 11 तारीख से करने वाले थे। और बाकी जब उनके सब्जेक्ट पेंडिंग में है तो रिजल्ट जितने पेपर हो गए उसी के अकॉर्डिंग रिजल्ट बनाया जाएगा उन्हीं का, और जो पेंडिंग में है उसको बाद में कंडक्ट करवाया जाएगा। हालांकि आपका जो रिजल्ट है वो जो पेपर जितने हो गए हैं उसी के अकॉर्डिंग तैयार कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपकी परसेंटेज भी आ जाएगी और आप लोगों को एडमिशन में भी दिक्कत नहीं होगी। और जो पेपर आप लोगों के बचे हुए उनके नंबर दे दिए जाएँ या फिर उनको बाद में कंडक्ट किया जाए। अगर नंबर दिए जाते हैं तो जैसे आप लोगों को इंटरनल असेसमेंट जो आपका एक साल में परफॉर्मेंस रहा है, थर्ड मंथ में, 6 मंथ में जो पेपर होते हैं, इंटरनल पेपर होते हैं आपके स्कूल लेवल के, उनके अकॉर्डिंग आप लोगों को उन सब्जेक्ट में नंबर दे दिए जाएँ। तो तीसरी ऑप्शन ये बचती है। हालांकि।